हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपसे बात करूंगा राजस्थान वनरक्षक वनपाल भर्ती 2022 के बारे में। आप सभी को पता है कल इसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। कल मैं वीडियो बना चुका हूं कि कब से कब तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्या एज लिमिट होगी, क्या योग्यता होगी। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एग्जाम पैटर्न क्या होगा, डिटेल में इसका सिलेबस मैं आपको बताने वाला हूं, कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, कहां से आप पढ़ सकते हैं, इन सब के बारे में चर्चा करूंगा, डिटेल में यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राजस्थान वनरक्षक वनपाल भर्ती 2022। तो सबसे पहले बात करते हैं फॉर्म डेट की, क्योंकि कल इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। तो फॉर्म इसके जो है डेट अनाउंस हो चुकी है। तो कब से कब तक फॉर्म फिल होंगे, तो 14 मार्च से लेकर 29 मार्च तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। अब फॉर्म सिर्फ वही स्टूडेंट भर सकता है जिसने पहले नहीं भरा था, जो नए सिरे से फॉर्म भरना चाहता है, और जिन्होंने पहले भरे हुए हैं, जिन्होंने पहले फीस जमा कराई हुई है, उनको भरने की आवश्यकता नहीं है। ये फॉर्म सिर्फ वही विद्यार्थी भर सकते हैं जो सिर्फ अभी नए स्टूडेंट है, जिन्होंने पहले फॉर्म नहीं लगाया था, जब पहले इसके फॉर्म भरे गए थे। ठीक है, तो आपको नए सिरे से फॉर्म लगाना है सभी विद्यार्थियों को जो एलिजिबल हैं। ठीक है, तो कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, 14 मार्च से लेकर आपके 29 मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे। एस एस ओ I D या ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, जो RSMSSB की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, कौन कौन विद्यार्थी इसके लिए फॉर्म लगा सकता है। अगर हम बात करें वनरक्षक की, यानी फॉरेस्ट गार्ड की बात करें, तो मिनिमम अगर आप क्लास टेंथ हैं, अगर आपने क्लास टेंथ पास कर रखी है तो आप फॉरेस्ट गार्ड के लिए फॉर्म लगा सकते हैं, जिनकी पोस्ट सबसे ज़्यादा है। फॉरेस्ट गार्ड यानी वनरक्षक की जो पोस्ट है वो 2300 पोस्ट हैं, जो काफ़ी ज़्यादा है। पहले बहुत कम थी, अभी लगभग 1500 के आसपास इसमें पोस्ट बढ़ाई गई है, तो अब काफ़ी पोस्ट हो गई हैं। तो 2300 पोस्ट इसमें बढ़ चुकी हैं और मतलब टोटल 2300 हो चुकी है। अब हम बात करें वनपाल की, तो वनपाल की जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास है। आप किसी भी संकाय के अंदर अगर ट्वेल्थ पास है तो आप वनपाल के लिए एलिजिबल हैं। और इसकी जो पोस्ट है वो 99 है। तो टोटल 2399 पोस्ट हो चुकी है वनरक्षक की वनपाल के, जिसमें वनरक्षक की सबसे ज़्यादा पद हैं 2300 पद हैं। वनरक्षक की जो एलिजिबिलिटी है 10वीं पास है, वनपाल की 12वीं पास है। अब हम बात करते हैं एज लिमिट के बारे में, क्योंकि एज लिमिट को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन है विद्यार्थियों के मन में। राजस्थान वनरक्षक हेतु न्यूनतम आयु जो है 18 वर्ष है। ठीक है, न्यूनतम आयु 18 वर्ष है और अधिकतम आयु 24 वर्ष है। मैं अलग से लिख देता हूं। सबसे पहले बात करें फॉरेस्ट गार्ड की, यानी ओनली वनरक्षक की बात करें, फॉरेस्ट गार्ड की बात करें जिसकी क्वालिफिकेशन 10वीं पास है, तो मिनिमम आयु हो जाएगी 18 वर्ष और मैक्सिमम हो जाएगी 24 वर्ष। जो आरक्षित वर्ग हैं उनको छूट भी रहेगी, जैसे S C S T category 5 साल की छूट है, बाकी के अन्य जो आरक्षित वर्ग हैं उनको अपनी कैटेगरी के हिसाब से छूट भी दे रखी है। आप जो डिटेल नोटिफिकेशन है उसमें देख सकते हैं। जबकि वनपाल हेतु जो आयु सीमा है, जो वनपाल है जिसकी पद ओनली 99 है, तो वनपाल की बात करें जिसकी क्वालिफिकेशन 12वीं पास है तो मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40 वर्ष हो सकती है, और जो आरक्षित वर्ग है उनको छूट भी है। आयु की जो गणना की जाएगी कि भाई एक जनवरी एक जनवरी 2022 तक, 1 जनवरी 2022 तक आपकी जो आयु है 18 वर्ष कंप्लीट होनी चाहिए। ठीक है, ये यहाँ पर आधार माना गया है।
अब हम बात कर लेते हैं जिसको आप जानना चाह रहे हैं कि सर एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, किस तरीके से हम प्रिपरेशन करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम पैटर्न का बात करें तो पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी, जिसमें परीक्षा का जो स्कीम रहने वाला है, वनपाल की बात करें वही सौ नंबर का आपका पेपर है, वनरक्षक की बात करें तो वही सौ नंबर का आपका पेपर है। प्रश्नों की संख्या भी सौ है वनपाल में भी और वनरक्षक में भी। दो दो घंटे का आपका पेपर होगा दोनों का। प्रश्न पत्र में समस्त प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, ऑब्जेक्टिव होंगे, सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे और किसी प्रश्न के गलत उत्तर पर जो है परीक्षार्थियों के वन बाई थ्री अंक काटे भी जाएंगे। मतलब आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो वन बाई थ्री मार्क्स होगी। वापस से बता देता हूं, वनपाल सौ नंबर का मैक्सिमम पेपर होगा, सौ क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का आपका टाइम होता है। वहीं फॉरेस्ट गार्ड वनरक्षक की बात करें, अधिकतम पूर्णांक आपके सौ मार्क्स के हैं, प्रश्नों की संख्या सौ है और परीक्षा की जो अवधि है दो घंटे की है। अब बात करते हैं सिलेबस की कि इसका जो डिटेल सिलेबस है वो क्या है। वनपाल की भर्ती की बात करें तो राजस्थान वन अधीनस्थ सेवा निगम सेवा नियम दो हज़ार पंद्रह के नियम सत्ताईस अनुसूची फोर्थ के अनुसार जो है नियम अनुसार है। तो क्या होगा, राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ के साथ सीनियर सेकेंडरी स्तर के सामान्य ज्ञान, मतलब जो टेंथ लेवल है, ट्वेल्थ लेवल, सीनियर सेकेंडरी बोला मतलब ट्वेल्थ लेवल का यहाँ पर जो है सामान्य ज्ञान आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और दैनिक विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, कला संस्कृति, समसामयिक विषय यानी करंट अफेयर्स भी इसमें होगा। तो इसके जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वो पूछे जाएंगे। तो क्या क्या पूछने वाले हैं, मतलब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो है इसमें हिस्ट्री आ सकती है, सामान्य ज्ञान आ सकता है, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये सब आ सकता है। वहीं दैनिक विज्ञान भी होगा, मतलब यहाँ पर विज्ञान सब्जेक्ट होने वाली है। इसके अलावा गणित होने वाला है, सामाजिक अध्ययन होने वाला है, भूगोल होने वाला है, इतिहास होने वाला है, कला संस्कृति होने वाली है, समसामयिक विषय होने वाला है और वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वनरक्षक की भर्ती परीक्षा का पाठ्यक्रम की बात करें कि भाई फॉरेस्ट गार्ड का क्या होगा, तो इसके भी सेम वैसा ही है कि राज, राजस्थान राज्य के विशेष संदर्भ में माध्यमिक स्तर यानी दसवीं स्तर का जो है सामान्य ज्ञान आएगा इसमें, और दैनिक विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, सामाजिक समसामयिक विषय ये होंगे। मतलब कुल मिला के जो है जीके जीएस होने वाला है। मतलब जीके जीएस यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा, जीके जीएस हो सकता है थोड़ा बहुत रीजनिंग के सवाल भी हो, लेकिन जीके जीएस आपका यहाँ पर डिटेल में आने वाला है। तो आपको फॉरेस्ट गार्ड के लिए राजस्थान जीके पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि रा, राजस्थान जीके का यहाँ पर पार्ट ज़्यादा होगा। तो आप लक्ष्य की बुक ले सकते हैं, डिटेल में वहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है। और भी काफ़ी सारे राइटर्स हैं, इनकी बुक्स आती हैं, दिशा हो गया, राय हो गया, लक्ष्य हो गया, इन सब की बुक आती हैं, आरबीडी हो गया, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, काफ़ी ईजी सिलेबस है, कोई बच्चा पढ़ सकता है और एक बहुत बड़ी भर्ती है क्योंकि क्वालिफिकेशन इसकी बहुत कम रखी गई है। तो राजस्थान राज्य के विशेष संदर्भ में जो है माध्यमिक स्तर टेंथ स्तर का यहाँ पर जीके होगा, जिसमें जीएस हो गया, मैथ्स हो गया, मैथ्स भी इसमें आएगा भाई, मैथ्स दे रखा है इसमें गणित तो मैथ्स भी इसमें आएगा, तो रीजनिंग और मैथ्स भी इसमें आएगा।
सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, समसामयिक विषय, ये सब इसमें आने की संभावना है। वहीं हम बात करें वनपाल में भी, तो वनपाल में भी मैथ्स के क्वेश्चन होंगे। ये टेंथ स्टैंडर्ड की होगी, मैथ तो टेंथ स्टैंडर्ड की होगी, साइंस भी टेंथ स्टैंडर्ड की होगी, लेकिन जो जीके होगी वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की होगी। ये बात आप लोग ध्यान रखें।
तो यदि आप एसएससी एग्जाम, बैंक, रेलवे जैसे जनरल कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy से आप जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और रेगुलर फ्री स्पेशल क्लास और प्लस क्लास ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें। सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी एसएससी नॉन टेक्निकल। सेलेक्ट करने के बाद में जो है आप फ्री स्पेशल क्लास में जाए और मेरा नाम सर्च करें अरविंद कुंडारा, आप मुझे वहां पर फॉलो कर लें। अगर आपको किसी और एजुकेटर से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं और उनकी क्लास भी ले सकते हैं। फॉलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, रेगुलर मेरी क्लासेज हो रही हैं, प्लस में भी क्लासेज हो रही है, फ्री में भी क्लासेज हो रही है। मेरी फ्री स्पेशल क्लास मॉर्निंग में सुबह आठ बजे होती है, उसके बाद में ग्यारह बजे होती है और उसके बाद में शाम को आठ बजे और साढ़े नौ बजे क्लास होती है, जिसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़ा रहा हूं। तो अगर आपको जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़नी है, आपको प्रैक्टिस करना है और वहां पर आना है तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज शाम को आठ बजे शानदार लाइव क्लास होने वाली है, सभी विद्यार्थी क्लास में जुड़ जाइए। शानदार टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो क्लास में सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और अपकमिंग सभी क्लासेस पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए, मेरी प्रोफाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोग जुड़िए, फ्री क्लास है, कोई विद्यार्थी आ सकता है और पढ़ सकता है। अगर आप जनरल कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं, आपको पोल दिया जाएगा, आपकी रैंक आएगी, तो सभी लोग जुड़ जाइए।
तो बुक्स तो आप लक्ष्य वगैरह या और भी जो मैथ्स के लिए आप आर एस अग्रवाल या माथुरिया की बुक ले सकते हैं। और भी काफ़ी सारी करंट अफेयर्स के लिए आप जो है मूमल पढ़ें, मूमल बेस्ट है। वार्षिकांक पढ़ सकते हैं या आप मंथली क्रोनोलॉजी पढ़ सकते हैं, वो भी बेस्ट होती है। तो ये आपका जो है यहाँ पर एग्जाम पैटर्न और डिटेल में सिलेबस होगा। तो आपके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे सिलेबस क्या होने वाला है, पैटर्न क्या होने वाला है, ये सब कुछ मैंने आपको बता दिए हैं। तो बड़ा ही आसान सिलेबस है, बड़ा ही आसान एग्जाम पैटर्न है। आप लोग अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। वैसे तो ये पुरानी भर्ती है, 2020 की भर्ती है, लेकिन संशोधित विज्ञप्ति वापस से आई है। अब ये 2022 में इसका जो है एग्जाम होगा। अब 22 में इसका एग्जाम होगा। 22 में कब इसका एग्जाम होगा, इसका जो एग्जाम का जो संभावित महीना दे रखा है कैलेंडर के अनुसार, रोजा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का जो कैलेंडर है उसमें अक्टूबर मंथ दे रखा है, मतलब आपकी जो एग्जाम है वो अक्टूबर मंथ में हो सकती है। तो अब इसका जो है नोटिफिकेशन आ गया है, तो जल्दी इसका एग्जाम डेट भी घोषित हो जाएगा। तो आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए और प्रिपरेशन के लिए आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।